दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से diploma holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डिप्लोमा और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर आपकी अलग अलग पोस्टों पर वैकेंसी है। यहाँ पर लगभग सभी ब्रांचों को एलिजिबल किया गया है। यहाँ पर Civil, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल इंजीनियर्स एलिजिबल रहेंगे। आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा और ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस लगेगी। बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका URC construction private limited की तरफ से निकाला गया है। यहाँ पर आपकी रेलवे परियोजना और बिल्डिंग परियोजना के लिए वैकेंसी निकाली गई है, जहाँ पर डिप्लोमा और बी बी टेक वाले अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो में आगे जाने से पहले हम बात कर लेते हैं आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है Civil, इलेक्ट्रिकल या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग में और मिनिमम आपके पास तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है मेट्रो रेल परियोजना के लिए। पोस्टें यहाँ पर आपकी site engineer, tender engineer, planning engineer, billing engineer और क्वालिटी कंट्रोल के लिए रहने वाली हैं। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है Civil इंजीनियरिंग में, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है बिल्डिंग परियोजना के लिए। पोस्टें यहाँ पर आपकी एमईपी डिज़ाइन और एमईपी एग्जीक्यूशन के लिए रहने वाली हैं। अगर आपने बी बी टेक किया है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में या फिर बी बी टेक किया है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। बात करें आपकी वर्क लोकेशन के बारे में, तो वर्क लोकेशन यहाँ पर आपकी आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश और उड़ीसा रहने वाली है। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है इन ब्रांचों में और मिनिमम आपके पास तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस है, आप लोग यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। बात कर लेते हैं आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका डायरेक्ट इंटरव्यू के आधार पर रहने वाला है। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपना अपडेटेड सीवी लेना है, उसके साथ में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं उन सबको आपको लेना है, सेल्फ टेस्ट करना है और आपको पहुंच जाना है इनके ऑफिशियल एड्रेस पर। इंटरव्यू यहाँ पर आपका होने वाला है चेन्नई में उनतीस अक्टूबर को सुबह नौ बजे से शाम के पाँच बजे तक। तो जो भी दोस्त हमारे इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप इनकी नियरेस्ट लोकेशन में आते हैं, आप ये इंटरव्यू दे सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, शुक्रिया।